परीक्षा एक ऐसा शब्द जिसका मतलब सबके लिए अलग होता है, लेकिन नतीजा सिर्फ एक होता है, पास या फेल। राजधानी दिल्ली में पिछले 20 दिनों से ऐसी ही एक परीक्षा किसानों की हो रही है। परीक्षा कृषि कानून वापस लेने के दृढ़ संकल्प की, परीक्षा उनकी सहनशीलता की। दिल्ली में मौसम का मिजाज बदल चुका है, यानी सर्दियां दस्तक दे चुकी हैं। ऐसे में एक परीक्षा अन्नदाताओं के स्वास्थ्य की भी है। नमस्कार, मैं हूं सोनम सिंह और आप देख रहे हैं किसान भारती। देश में नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन तेज होता जा रहा है। किसान और सरकार के बीच कानूनों को लेकर गतिरोध बढ़ता जा रहा है। आज किसान आंदोलन का 20वां दिन है। कानून रद्द करने की मांग पर अड़े किसानों ने सोमवार को एक दिन का अनशन किया और देश के कई हिस्सों में कलेक्ट्रेट का घेराव किया। केंद्रीय मंत्री nitin gadkari ने समाचार एजेंसी एएनआई से कहा कि किसानों को आना चाहिए और इन कानूनों को समझना चाहिए। हमारी सरकार किसानों के लिए समर्पित है और उनके सुझावों को स्वीकार करने के लिए तैयार है। हमारी सरकार में किसानों के साथ कोई अन्याय नहीं होगा। उन्होंने यह भी कहा कि कुछ लोग किसानों को गुमराह करने की कोशिश करके उनके प्रदर्शन का गलत उपयोग कर रहे हैं। यह गलत है। किसानों को तीन कृषि कानूनों को समझने की कोशिश करनी चाहिए। रक्षा मंत्री rajnath singh ने भी कहा कि कृषि क्षेत्र जननी है और इसके खिलाफ प्रतिगामी कदम उठाने का सवाल ही नहीं है। हालिया सुधार भारत के किसानों की बेहतरी को ध्यान में रखकर किए गए हैं। केंद्रीय कृषि मंत्री Narendra singh tomar ने कहा कि किसानों के साथ वार्ता की अगली तारीख तय करने के लिए सरकार उनसे संपर्क में है। तोमर ने कहा कि बैठक निश्चित रूप से होगी, हम किसानों के साथ हैं, संपर्क में हैं। उन्होंने कहा कि सरकार किसी भी समय बातचीत के लिए तैयार है। किसान नेताओं को तय करके बताना है कि वे अगली बैठक के लिए कब तैयार हैं। आपको बता दें कि किसानों और सरकार के मध्य अभी तक हुई सभी वार्ताएं फेल हो चुकी हैं। किसान आंदोलन की वजह से कई सड़कों पर जाम लग गया है, जिस पर किसान नेताओं ने कहा कि हम आंदोलन मजबूरी में कर रहे हैं। केंद्र द्वारा बनाए गए तीनों कृषि कानून किसानों के हित में नहीं है, इसलिए सरकार को इन्हें रद्द करना पड़ेगा। कृषि से संबंधित और खबरों के लिए देखते रहिए किसान भारती। धन्यवाद।